हेलो my dear students, हम लोग ने लेक्चर नंबर वन में क्या किया था पहले रिकॉल कर लेते, ठीक है। रिकॉल हम लोग ने फर्स्ट में जो हम लोग ने जाना था किसके बारे में जाना था, एटॉमिक मासेस के बारे में जाना था, ठीक है, फर्स्ट में। उसके बाद हम लोग ने यहाँ पर definition basic A M U कितना लिखा था हम लोग ने, one point six six into ten to the power of minus twenty seven K G लिखा था, राइट। उसके बाद हम लोग ने इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिखा था, ठीक है। वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट हम लोग ने कितना लिखा था, one point six zero two into ten to the power of minus nineteen joule लिखा था, राइट। ये हम लोग का सेकेंड का था। फिर उसके बाद हम लोग ने डिस्कवरी ऑफ क्या किया था, डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन किया था, ठीक है, जिसमें हम लोग ने क्या किया था, बेरिल यहाँ पर फोर नाइन प्लस ये हम लोग ने अल्फा पार्टिकल के साथ, ठीक है, यहाँ पर बम्बार्डमेंट करने के बाद हम लोगों को यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर हम लोगों को ये मिला था, मिला था कि नहीं, ये हम लोगों को मिला था, राइट। और उसके बाद हम लोग ने यहाँ पर क्या लिखा था, ये हम लोग ने रिएक्शन लिखा था, ठीक है, विद the release of ये। और ये वाला पार्ट हम लोगों का क्या हो गया, ये वाला पार्ट हम लोगों का क्या हो गया, डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन था, राइट। ये हम लोग ने प्रीवियस लेक्चर में किया था। फिर उसके बाद हम लोग ने किसका लिखा था, atomic number, atomic number, atomic number किससे रिप्रेजेंट किया था, जेड से रिप्रेजेंट किया था। फिर उसके बाद हम लोग ने किसके बारे में जाना, मास नंबर, ठीक है। मास नंबर हम लोग ने किससे लिया था, ए। एटॉमिक नंबर मतलब क्या लिखा था हम लोग ने, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, और मास नंबर मतलब number of protons plus number of protons, ठीक है। या फिर हम लोग एटॉमिक नंबर के लिए जेड प्लस हम लोग ने नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स क्या लिखा था हम लोग ने, ए लिखा था, लिखा था कि नहीं। और यही पार्ट हम लोग का नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स फाइंड करना हो तो क्या लिखे थे हम लोग, ए माइनस जेड लिखा था, राइट। यहाँ तक हम लोग ने क्या किया था, पिछले लेक्चर में कंप्लीट कर लिया था, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग ने फिर से उसके बाद हम लोग ने न्यूक्लियर साइज के बारे में भी किया था, जहां पर हम लोग ने इक्वेशन में क्या लिखा था, R equal to R naught one by A to the power of three लिखा था, लिखा था। और यहाँ पर ये चीज याद रख लेना, ये जो are not है, ठीक है, ये यहाँ से हम लोग ने एक टर्म लिखा था, कितना लिखा था, न्यूक्लियर यूनिट रेडियस, ठीक है। ये पार्ट हम लोगों को याद रख लेना, ठीक है कि नहीं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर यूनिट रेडियस भी बोला जाता है। फिर उसके बाद हम लोगों का क्या आता है, न्यूक्लियर डेंसिटी आता है, ठीक है, डेंसिटी आता है। न्यूक्लियर डेंसिटी मतलब क्या होता है हम लोगों का, मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम करके यहाँ पर हम लोग ने फाइनली जाके, ठीक है, रो कितना निकाला था, 2.29 into ten to the power of 17 निकाला था, ठीक है, केजी पर मीटर क्यूब, यहाँ तक हम लोग ने निकाल लिया था। फिर उसके बाद हम लोग ने क्या लिखा था, आइसोटोप्स के बारे में लिखा था, ठीक है। आइसोटोप्स में हम लोग ने क्या लिखा था, सेम एटॉमिक नंबर लिखा था, सेम एटॉमिक नंबर लिखा था, ठीक है। और इस पे हम लोगों का जो केमिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है, ये हम लोगों का कैसा रहता है, हम लोगों का सेम रहता है, ठीक है। और हम लोगों का फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या रहेगा, हम लोगों का फिजिकल प्रॉपर्टीज ये हम लोगों का डिफरेंट रहता है, ये प्रीवियस लेक्चर में हम लोग कर चुके। फिर उसके बाद हम लोग ने नंबर 10 में आइसोबार्स के बारे में किया, ठीक है, इसका रीजन भी मैंने वहां पर डिस्क्लोज किया है, ठीक है। और उसके बाद हम लोगों का आइसोबार्स, आइसोबार्स मतलब हम लोगों का क्या होता है, जिसमें हम लोगों का सेम एटॉमिक वेट रहेगा, ठीक है, सेम हम लोगों का क्या रहेगा, एटॉमिक वेट रहेगा, ठीक है। बट हम लोगों का डिफरेंट क्या हो जाएगा, हम लोगों का डिफरेंट एटॉमिक नंबर रहेगा, ठीक है। और इसमें हम लोगों का जस्ट देखा जाए तो हम लोगों का क्या रहेगा, फिजिकल, ओ एक सेकंड, यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, फिजिकल प्रॉपर्टीज आइसोबार्स के लिए, ठीक है, ये हम लोग पहले कर चुके। आइसोबार्स में फिजिकल प्रॉपर्टीज हम लोगों का क्या रहेगा, हम लोगों का सेम रहेगा, बट, बट हम लोगों का केमिकल प्रॉपर्टीज कैसा रहेगा, केमिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट रहेगा, ठीक है। ये हम लोग प्रीवियस लेक्चर में कर चुके, ठीक है। आज का हम लोगों का लेक्चर नंबर 2 में हम लोग क्या करने वाले हैं, ये जस्ट रिकॉल कर रहे हैं, ठीक है, रिवीजन। आज हम लोग स्टार्ट करें आइसोटोन्स। आइसोटोन्स मतलब क्या होता है, फर्स्ट यहां पर हम लोगों का same number of, same number of क्या होना चाहिए, न्यूट्रॉन्स होना चाहिए। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, आइसोटोन्स बोला जाता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल क्लोरीन 1737 एंड दूसरा और एक ले दिया पोटासियम का, ठीक है, 19 ये 39, ठीक है। सो यहाँ पर देखो हम लोगों को पता ये हम लोगों का क्या होता है, हम लोगों का मास नंबर, ठीक है, ए, ए कितना है 37, ये हम लोग का जेड कितना है 17। सो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हम लोग ए माइनस जेड करके कैलकुलेट करता है, तो 37 माइनस 17, ठीक है, यहाँ से हम लोगों को कितना मिलेगा, 20 मिलेगा। सो इसका देख लेते हैं, यहाँ पर हम लोग का ए कितना है 39 और जेड कितना हम लोगों को 19। सो एन हम लोगों को पता है ए माइनस जेड कितना होता है हम लोगों का 39 माइनस 19, तो एन हम लोगों को कितना मिलता है 20। That means यहाँ से हम लोग कंक्लूड कर सकते हैं ये क्या है हम लोगों का आइसोटोन से, ठीक है। सिमिलरली हम लोग दूसरा ये भी देख सकते हैं, यहाँ पर हम लोगों का One S three N helium का एच ई टू फोर है, ठीक है। ये देखो थ्री माइनस वन कितना हो गया, टू, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। ये हम लोगों का number of neutrons, four minus two कितना हो जाएगा, टू। That means इसको क्या बोलेंगे हम लोग, आइसोटोन्स बोला जाएगा, ठीक है। सो ये पार्ट हम लोगों को पूरा क्लियर हो चुका है आइसोटोन्स के बारे में, ठीक है। अब हम लोग क्या जानेंगे, यहाँ पर फर्स्ट टर्म से mass defect जानेंगे, फिर उसके बाद हम लोग डील करेंगे, ठीक है, किसके बारे में, न्यूक्लियर Binding Energy. बाइंडिंग मतलब क्या होता है, बांधना, ठीक है, बांधना। That means ये देखो बाइंडिंग एनर्जी, फर्स्ट हम लोग डेफिनेशन वाइज थोड़ा डिस्क्लोज कर लेते हैं क्या होता है बाइंडिंग एनर्जी ऑफ न्यूक्लियस, ठीक है। जो भी हम लोग का न्यूक्लियस का बाइंडिंग एनर्जी रहेगा is the energy with which nucleons are bounded in the किसमें, न्यूक्लियस में। किसी चीज को बाँध रहे, ठीक है, बाँध रहे किसके थ्रू से, हम लोगों का जो भी हम लोग का न्यूक्लियस में, कहां पर, न्यूक्लियस में, ठीक है। अब इसको हम लोग कैसे डिफाइन करें, it is measured by the work required to separate the nucleons. Nucleons को सेपरेट करेंगे किससे, न्यूक्लियस से, at a finite distance apart from the nucleus, nucleus में, so that they may not intersect with each other, ताकि दोनों क्या करें हम लोगों का इंटरसेक्ट ना करे। वो किसके थ्रू से हम लोग कैलकुलेट करेंगे, binding energy, nuclear binding energy से, ठीक है। इसके बारे में हम लोग आगे में ग्राफ वगैरह भी जानेंगे, ठीक है। न्यूक्लियर बाइंडिंग कर्व बोलते हैं, ठीक है, कर्व, ताकि हम लोग कौन सा एलिमेंट फ्यूजन हो रहा है, फ्यूजन हो रहा है, ये हम लोग कमिंग में पढ़ेंगे, कौन सा हम लोगों का फिशन हो रहा है और किस में हम लोगों का ग्रेटर स्टेबिलिटी है, ठीक है। तो ये इसके बारे में हम लोग आगे में बाइंडिंग एनर्जी कर्व या फिर न्यूक्लियर स्टेबिलिटी के बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। सो, हम लोगों को ये चीज पार्ट समझ में आ गया कि बाइंडिंग एनर्जी जो भी रहेगा न्यूक्लियस का वो किसके रिलेटेड रहेगा, जो भी हम लोगों का न्यूक्लियस से बाउंडेड है, किसका, न्यूक्लियस का, ठीक है। सो ये पार्ट हम लोगों का क्लियर हो चुका और इसको हम लोग जो वर्क करेंगे ताकि न्यूक्लियस को क्या करें हम लोग फाइनाइट डिस्टेंस से सेपरेट करें, ताकि दे क्या करेगा वो दोनों इंटरसेक्ट ना करे, ठीक है। ये हम लोगों का हो गया, क्या हो गया, न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी। अब हम लोगों का मेन टॉप आता है that is mass defect. ये mass defect हुआ कैसे ये हम लोगों को जानना है, ठीक है। जनरली, जनरली हम लोगों को पता है कि न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियस हम लोगों का एटम में क्या रहता है, स्टेबल रहता है, ठीक है। और इसके बारे में मैंने ये भी बताया है कि जब आउटसाइड रहेगा उस समय हम लोगों का क्या रहेगा, अनस्टेबल रहेगा। ये हम लोग वन में मैं बता चुका हूं। लेक्चर नंबर टू में हम लोग न्यूक्लियस जनरली हम लोग का एटम में स्टेबल रहेगा, ठीक है। अब यहां पर जो प्रोटॉन से एंड न्यूट्रॉन से, ठीक है, जो प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन से वो कैसा रहेगा, are held inside the nucleus, inside the nucleus, ठीक है। न्यूक्लियस में हम लोगों का प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स है, ठीक है, जो कि हम लोगों का कौन सा फोर्स से वो कर रहा है, बाय the strong, ठीक है, कौन सा स्ट्रॉन्ग फोर्स से हम लोगों का अट्रैक्टिव फोर्स, और ये फोर्स क्या है हम लोगों का, कॉल्ड न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। ये कैसा फोर्स है हम लोगों का, न्यूक्लियर फोर्स है, ठीक है, जो कि प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को हम लोगों का जो न्यूक्लियस में वहां पर बांधने में जो हेल्प किया वो कौन सा फोर्स है हम लोगों का, न्यूक्लियर फोर्स है, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं, ठीक है, किसके बारे में, हम लोगों का mass defect के बारे में जाना जाएगा, ठीक है। सो ये पार्ट तुम लोग नोट्स कर लेना। अब देखते हैं mass defect, ठीक है। mass defect मतलब एक्चुअल में क्या होता है हम लोगों का, जो भी the difference between the sum of the masses of the neutrons and protons, that means masses of neutrons and protons क्या फॉर्म कर रहा है, न्यूक्लियस का। ये दोनों का सम न्यूट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स का, एंड जो हम लोगों का डिफरेंस होगा किससे रहेगा, मास ऑफ the nucleus से। कैसे रहेगा ये हम लोग जानते हैं, ठीक है। अब यहां पर सपोज let us calculate, ये हम लोग mass defect के बारे में यहाँ, यहाँ पर डायरेक्टली ऐसे करके mass defect यहाँ पर डायरेक्टली इक्वेशन यूज किया गया है, उसको मैं यहाँ पर इलस्ट्रेट कर रहा हूँ, इलस्ट्रेट कर रहा हूँ, ठीक है। Let us calculate the mass defect in case of the nucleus, ठीक है, ऑफ एन एटम, और जो एटम है हम लोगों का ये, ये, ये एटम है, ठीक है। अब हम लोग यहां पर न्यूक्लियस, जो न्यूक्लियस है ऑफ सच एन एटम, यहां पर हम लोगों का कितना है, जेड प्रोटॉन से, और एंड हम लोगों का क्या है, हम लोगों का ए माइनस जेड क्या है हम लोगों का, न्यूट्रॉन से, ठीक है। ऑब्वियसली यहां पर क्यों, क्योंकि यहां पर देखो sum of the masses of neutrons और प्रोटॉन्स का दोनों के वजह से हम लोग का न्यूक्लियस फॉर्म हुआ है, ठीक है। एंड यहां पर मास ऑफ the nucleus से हम लोगों का क्या करेंगे, डिफरेंस करेंगे। सो यहां से हम लोगों का देखते हैं इक्वेशन क्या बनेगा, the constituting, ठीक है, जो भी हम लोगों का कॉन्स्टिट्यूट कर रहा है, कॉन्स्टिट्यूटिंग न्यूक्लियंस किस किस से वजह रहा है, Z into plus A minus Z into mass of the neutrons, ये हम लोगों का कॉन्स्टिट्यूट कर रहा है, ठीक है, ताकि वो एंड हम लोगों को यहां पर एक पार्ट है मास ऑफ the क्या है, न्यूक्लियस का, ठीक है। सो यहां पर हम लोगों का actual mass defect, जो mass defect होगा, ठीक है, ये हम लोगों का सिंपली क्या किया हम लोग ने, सम किया है मास ऑफ न्यूट्रॉन्स का, ये न्यूट्रॉन्स का, ये क्या हो गया हम लोग का प्रोटॉन्स का किया है। अब हम लोगों का क्या करेंगे, हम लोग माइनस करेंगे, ठीक है। अब हम लोगों को पता है if M N, ठीक है, मास ऑफ the new जो हम लोगों का है एलिमेंट का है, ठीक है, किसका है, जेड ए, ये हम लोग पहले लिख चुके हैं, राइट। यहाँ पर ये वाला पार्ट, यहाँ पर वही पार्ट यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है कि नहीं। अब देखो, सो ये हम लोगों का इस mass of the nucleus of the atom, ठीक है, ऑफ the atom. सो अब हम लोगों का mass defect क्या हो जाएगा, Z into हम लोगों का प्रोटॉन के लिए आ गया, ए माइनस जेड हम लोगों का किसके लिए आ गया, न्यूट्रॉन्स के लिए आ गया, एंड इसका समेशन एंड क्या किया, मास ऑफ the nucleus के साथ क्या किया, difference, difference of mass of the क्या हो जाएगा हम लोगों का, न्यूट्रॉन्स का, ठीक है। सो ये एज अ कंबाइंड ये जो इक्वेशन है इसको क्या बोला जाता है हम लोगों का, इसको बोला जाता है mass defect. Clear? सो ये चीज याद रखना, the difference sum of the mass of the neutrons, neutrons का हो गया एंड प्रोटॉन्स, एंड यहाँ पर mass of the nucleus, nucleus का क्या करना है, ये हम लोगों का माइनस करना है, क्योंकि डिफरेंस बोल के बोला। इसी को क्या बोलेंगे हम लोग, इसको बोलेंगे हम लोग mass defect, ठीक है। सो ये पार्ट हम लोगों का क्लियर हो गया। This mass defect appears in the form of binding energy. ये जो mass defect है ये हम लोगों का किस फॉर्म में अपीयर होता है, बाइंडिंग एनर्जी, जो कि रेस्पॉन्सिबल होगा binding the nucleon together in the nucleus में, ठीक है। जो भी हम लोग का न्यू-, न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियन है, उसमें क्या करेगा, न्यूक्लियस में बाइंड करने के लिए करेगा, ठीक है। अब हम लोग यहां पर देखते हैं, we know that, यहां पर लिख दे रहा हूं, ठीक है, बाइंडिंग एनर्जी, इसको एक और फॉर्म में लिख दे रहा हूं, बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है। ये जो है हम लोगों का बाइंड करने के लिए हेल्प करेगा, ये हम लोगों को पता है, ठीक है। किसको, न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस को क्या करेगा, न्यूक्लियन में, ठीक है। सो यहाँ पर मैं एक और डेफिनेशन लिखने वाला हूं। तो binding energy of a nucleus may be defined as, defined as the energy equivalent to the mass defect of the nucleus, of the nucleus. That means ये समझो, ये पार्ट, ये डेफिनेशन तुम लोग फिर भी लिख लेना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्टली सिर्फ बाइंड, बाइंड करके बोला गया है, ठीक है। पर देखो बाइंडिंग एनर्जी मतलब ऑफ अ न्यूक्लियस, जो भी न्यूक्लियस का है, the mass defect of the nucleus. अब इसको हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं ये हम लोग जानते हैं, ठीक है। सो ये मैंने पहले ही बोल दिया है कि जो भी हम लोगों का रहेगा, ताकि क्या करेगा ये हम लोगों ना करे, ये यहां पर बोला गया है। ये देखो बाइंडिंग एनर्जी का बोला क्या था कि नहीं, as the work done to separate the nucleus, ठीक है, कहां से, न्यूक्लियस के, so that they do not intersect each other. इसको क्या बोला जाएगा, बाइंडिंग एनर्जी। वही पार्ट यहां पर मैंने दूसरा फॉर्म में भी लिखा है, बाइंडिंग एनर्जी में भी define as the energy equivalent to the mass defect of the nucleus, क्योंकि जो भी हम लोगों का न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी रहेगा, ये देखते हैं बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है, ये हम लोगों को पता है binding energy, nuclear binding energy हम लोग कैसे लिखेंगे, हम लोगों को पता है फेमस आइंस्टाइन इक्वेशन क्या होता है, delta M into C square. So nuclear binding energy हम लोग ने ऐसे फॉर्म में लिख दिया, E equal to delta M into C square. और डेल्टा एम हम लोगों का क्या होता है, mass defect, ठीक है। सो ये हम लोगों का किस फॉर्म में रहेगा, जूल में रहेगा। एनर्जी है तो क्या होगा, ऑब्वियसली जूल में रहेगा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर जो ई है, ये मतलब क्या हो गया, न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी, ये हम लोगों का डेल्टा एम, ठीक है। डेल्टा एम क्या लिखा था, डेल्टा एम हम लोग ने Z into M P plus A minus Z into mass of the neutron, ठीक है, mass of the neutron minus क्या लिखा था हम लोग ने, न्यूक्लियस का, ठीक है, एक्स ए जेड लिखा था। सो ये हम लोगों का एक्चुअल इक्वेशन आ जाएगा। ये स्मॉल एन है, ये कैपिटल एन है, ठीक है। ये हम लोगों का किसके रहेगा, न्यूट्रॉन के लिए रहेगा, और ये किसके लिए रहेगा, न्यूक्लियस के लिए रहेगा, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना। यहाँ पर देखा ये हम लोगों का कैपिटल एन है, this is for nucleon, ठीक है। ओह, यहाँ पर मैं कैपिटल एन वो कर दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन ना हो। सो ये देखो, ये हम लोगों का mass defect का आ गया, डेल्टा एम इंटू क्या हो जाएगा, सी स्क्वायर हो गया। सो ये हम लोगों का क्या आ जाएगा, this is our nuclear binding energy, ये वाला इक्वेशन जो कि यहाँ पर लिखा गया है। देखो बाइंडिंग एनर्जी ये हम लोगों को पता है, ये किसके लिए रहेगा हम लोगों का, mass defect in A M U, ठीक है। अभी ये ए एम यू के टर्म्स में हम लोग का 931 में मल्टीप्लाई करेंगे, ये मैं बताऊंगा। पहले ये देखो mass defect Z into M P plus A minus Z small N minus जो हम लोगों का किसका रहेगा, न्यूक्लियस का रहेगा, ठीक है, इंटू क्या हो जाएगा हम लोग का सी स्क्वायर, क्योंकि हम लोग ने पढ़ा है ई इक्वल टू क्या पढ़ा है, एम सी स्क्वायर पढ़ा है।
सो ये पार्ट हम लोगों का हो गया, ठीक है। अब हम लोग ने यहाँ पर ये देखो 931, ठीक है, ये हम लोग ने पढ़ा है, किसमें पढ़ा है, कन्वर्जन याद है, 1 A M U equal to 931 mega electron volt, है कि नहीं। सो यही पार्ट हम लोगों को, ये पार्ट हम लोग ने किया है। तो इन टर्म्स ऑफ हम लोगों का ए एम यू में रहेगा तो कितना रहेगा हम लोगों का nuclear binding energy in terms of हम लोगों का, ठीक है, किस पे रहेगा, ए एम यू या फिर माइक, जो हम लोगों का in terms of A M U में मेजर्ड करना होगा तो क्या लिखेंगे हम लोग, delta M into nine hundred and thirty one point five in terms of किस में लिखेंगे, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में लिखेंगे, क्योंकि हम लोग ने पढ़ा है one A M U equal to nine hundred and thirty one point five mega electron volt, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है ऑब्वियसली, ठीक है। सो यही पार्ट हम लोगों को यहाँ पर समझना है, ठीक है। सो ये पार्ट हम लोगों का हो गया, देखो ये पार्ट हो गया। अब इसके बारे में हम लोग इसका न्यूमेरिकल, ठीक है, इसका न्यूमेरिकल हम लोग क्या करेंगे नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट सेशन में मैं इसके बारे में न्यूमेरिकल करवा दूंगा, ठीक है। अब हम लोग ये जो है यहाँ तक पूरा अच्छे से नोट डाउन कर लेना और इसके रिलेटेड हम न्यूमेरिकल क्या करेंगे नेक्स्ट सेक्शन में जानेंगे, ठीक है, ओके।